हलो माई दियर फ्रेंद्स विल्कम बैक तो माई यूटीव चानल मैंत कार्ट बाई निदी जैसा कि आप लोग ने थाम्नेल पर और देख लिया होगा कि इस वीडियो में हम भात करेंगे साइन्स ओलंपियाड फाउंडेशन की तरफ से ओगनाईज किये जाने वाले ओलंपियाड के बारे में कैसे रजिस्टिशन किया जाता है और जानेंगे कि यह ओलंपियाड कब कंडग कराए जाएंगे सो वीडियो को पूरा देखे और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब कर दिया गया है जिससे कि आप ओलंपियाड की तरफ से कोई भी ओफिशल नोटिस नहीं आया था कि इस साल यानि कोरोना पीरेड में इस पेंडिपिक सिचुएशन में सो फी तरफ से ओलंपियाड होंगे भी या नहीं होंगी बट अब इंतजार खतम हो चुका है क्योंकि सेशन 2020-2021 में होने वाले डिफरेंट सब्जेक्ट के लिए ओलंपियाड की डेट भी अनाउंस कर दिया साथ ही स्कूल को रिजिस्टिशन लिंक भी प्रवाइड कर दिया गया है जिससे कि आप ऑनलाइन रिजिस्टिशन कर सकते हैं एस वालंपियाड के लिए सो बहुत जल्दी आप लोगों तक आपके स्कूल की तरफ से लिंक भेज दिया जाएगा अगर नहीं भेजा जाता है तो आप अपने स्कूल की मैनेजमेंट को कॉंटैक्ट कर सकते हैं सो जाए जादा टायम ना लेते हुए चलिए शुरू कर सकते हैं आपने द्वारा दिपले मैं बात कर लेती हुए रजिस्टिशन फीस के बारे में तो कोई रजिशन फीस में चेंज नहीं है इस साल स्कूल जो इंडिया में बंगलदेश में बूटान नेपाल में हैं उनको हर सब्जेक्ट पर सब्जेक्ट में एस एफ के लिए 150 प्लाइर देनी होगी पर स्टूरें पर ओलंपियाद ओके और नो फीस पेबल फोर शुटेंट सफरें प्रमेजर दिसेबिलिटी और न इन इन इंडिया स्टूरें वह पर मांटें दूरिंग दिफेंस ऑपरेशन सो जो भी शहीड हैं या मेजर दिसेबिलिट वाले सूडे सहीड के बच्चे हैं वो उनके लिए totally free of cost है registration. So registration कैसे किया जाए? Registration के दो स्टेजस हैं. दो तरीके हैं registration जाने के इसे फवैला तरीका बात करेंगे. Schools or students can register for exam also pay registration fees from their offices or homes. School may send a student registration by any of the following methods. So दो तरीके हैं. कौन को से तो तरीके हैं? बात करते हैं, online registration by school and payment, एक link तिया जाएगा, जिसमें की school ही register करेगा, that means आपको अपने details, किस subject में आप participate करना चाहते हैं, और कौन सी books वगेरा purchase करना चाहते हैं, तो वो आप सारी details अपने school को provide करेंगे, और school आपकी payment आप school को करेंगे, then school उसको combine करके, एक registration form एसोर को भीज़ या फिर उसका दूसरा method है, direct registration का, जो कि direct registration by students है, उसमें आपको एक link provide किया जाएगा, school की तरफ से, और school approve कर, आपको school की तरफ से code भी मिलेगा, school code होता है, जैसे हमारा हर्याना, में से मैं वीडियो मिना रही हूँ, तो यहाँ पे हर्याना का code HR, और four numbers का एक code होगा, जो आप registration कर पाएंगे, इस link को use करके, लेकिन ये link आपको आपके ही school की तरफ से मिलना चाहिए, क्योंकि अलव्यार क्या होता है, SOF के अंदर ये है कि, आपको, आप individual registration नहीं कर सकते, आपको school की तरफ से register करना ही होता है, so, क्या benefits आपको मिलेंगी, अगर आप SOF के लिए register करते आपको, each student will be encouraged to take mock test to practice for online exam, so check the compatibility of her or his device to be used for exam, that means, आपको mock test की series कुछ प्रवाइट कराई जाएगी, ताकि आप ये चेक कर पाएंगे, आप अपने phone से, जो exam है, वो दे पाएंगे, और नहीं दे पाएंगे, कोई technical issue तो नहीं आएगा, तो इसके लिए आपको mock test की प्रवाइ with internet connectivity and webcam and in case of non-avariability, a smartphone with a camera, so आपको, क्या है, क्या जरूरी चाहिए, चीज़ चाहिए, कि आपको एक PC, personal computer या laptop आपको चाहिए, जिसमे internet connectivity हो, webcam हो, अगर नहीं है, तो आपको पाच एक smartphone भी होगा, camera के साथ, वो भी आपको चलेगा, then अब बात करते हैं, exam schedule के बारे में, so school may select one date for conducting the Olympiad in their school, changes of dates is not permitted, there are separate quotient papers for different dates, school may send position by 30 days before the chosen exam date, so ये बात करते हैं, हापे हम एक्जाम शेडूल की, आप देख सकते हैं, इसे SOF GK, IGK, that means, International GK Olympiad, so इसके तीन different, different dates दी गही है, it is 7-8 November for set A, that means, 7-8 November, this is Saturday and Sunday, जो सेट A प्रोवाइट किया जाएगा, कोई चूस करते हैं, इसके लिए, set B के लिए 21 and 22nd November है, ये भी Saturday Sunday है, और set C के लिए भी 5 and 6 December, ये भी Saturday Sunday है, Saturday Sunday इसलिए रखा गया है, students, because आप लोग, बहुत सारे लोग, जो हैं, जो online classes ले रहे हैं, या जिनके working parents हैं, वो टाइम, इसलिए, ये SOF के दौरा किया गया है, कि Saturday और Sunday को ही हम ये ओलम्पियाट कराए जाएगे, तो इडिफरेंट डेट्स हैं, आइजी को की, इंटरनेशनल इंग्लिश ओलम्पियाट की, नेशनल साइंस ओलम्पियाट की, और इंटरनेशनल माथेमेटिक्स ओलम्पियाट की, इडिफरेंट डेट्स हैं, जो आप देख सकते हैं, तो ये आपके स्कूल पर डिपेंड करता है, कि आपका स्कूल जो है, वो किस डेट, कौन से पर्टिकुलर डेट्स चूज करता है, एक्जाम कंडेकर आने के लिए, तो स्टूरेंस, लास्ट डेट है रिजिस्टिशन की 31st October, जो आपके पास है तो टाइम बहुत सारा, बट स्टिल आप स्टार्ट कर सकते हैं, अपनी रिजिशन करना, नेक्स तिंग है, कि आप लोगो ने देख लिया है, सारा, आपको समझ आ गया है, कि किस तरह से, कब-कब, कौन से ओलंप्याट कराई जाएंगी, और सारा हो जाएगा, तो I hope friends, आपको मेरी वीडियो पसंद आई है, प्लीज प्रेस लाइक बटन तो कीप मी मोटिवेटेड, एक और दरूरी इंफोर्मेशन, बहुत ही जल्दी मैं अपने चैनल पर कराने वाली हूँ, IMO यानि International Mathematics Olympiad की प्रपरेशन, तो अगर आप चाहते हैं, IMO मे प्रपरेशन करना चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में लिखना ना बोले, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then stay safe, stay at home, bye bye, thank you